जै स्री कृष्णा आज मंगलवार के दिन आई ये सुनते हैं हन्मान जी और मंगल देव की यह कथा कुंडलपुर नामक एक नगर था उसमें नन्दा नामक एक ब्रामर रहता था भगवान की क्रिपासे उसके पास सब कुछ था फिर भी वह दुखी था इसका कारण यह था की ब्रामर की इस्त्री सुनन्दा की कोई संतान न थी सुनन्दा पती ब्रता थी भक्ती पुर्वग स्री हन्मान जी की अराधना करती थी मंगलवार के दिन ब्रत करके अंत में भोजन मना कर हन्मान जी का भोग लगाने के बाद श्वयम भोजन करती थी एक बार मंगलवार के दिन ब्रामरी ग्रिह कार्य की अधिक्ता की कारण हन्मान जी को भोग न लगा सकी तो इस पर उसे बहुत दुख हुआ उसने कुछ भी नहीं खाया और अपने मन में प्रर किया की अब तो अगले मंगलवार को ही हन्मान जी को भोग लगा कर अंजल ग्रहड करूंगी ब्रामरी सुनन्दा प्रती दिन भोजन बनाती स्रधा पुर्वक पती को खिलाती परंतु श्वयम भोजन नहीं करती और मन ही मन स्री हन्मान जी की अराधना करती थी इसी प्रकार छा दिन गुजर गए और ब्रामणी सुनन्दा अपने निश्चे के अंसार भूखी प्यासी निराहार रही। अगले मंगलवार को ब्रामणी सुनन्दा प्रातहकाली बेहो सोकर गिर पड़ी। अपने अराध्य देव स्री हन्मान जी को देखकर आनंद की अधिक्ता से बिहवल हो। स्री हन्मान जी के चरडों में गिर कर बोली हे प्रभु मेरी कोई संतान नहीं है क्रिपा करके मुझे संतान प्राप्ती का आसिरबात दे। आपकी अतिक्रिपा होगी। पती से कहा ब्रामहर देव कन्या का बरदान सुनकर कुछ दुख्षी हुए। परंतु सोना मिलने की बात सुनी तो बहुत प्रशन हुए। विचार किया की ऐसी कन्या के साथ मेरी निर्धनता भी समाप्त हो जाएगी। श्रीहनमान जी की कृपा से वह ब्रामहरी गर्भुती हुई। और दस्वे महीने में उसे बहुत ही सुन्दर पुत्री प्राप्त हुई। यह बच्ची अपने पिता के घर में ठीक उसी तरह से बढ़ने लगी। जिस प्रकार सुक्लपच का चन्रमा बढ़ता है। दस्वे दिन ब्रामहरी ने उस बालिका का नाम करण संसकार कराया। उसके कुल पुरोहित ने उस बालिका का नाम रतनावली रखा। कि यह कन्या सोना प्रदान किया करती थी। इस कन्या ने पुर्वजन में बड़े ही विधान से मंगल देव का ब्रत किया था। रतनावली का अश्टांग बहुत सा सोना देता था। उस सोने से नंडा ब्रामहर बहुत ही धनवान हो गया। अब ब्रामहरी भी बहुत अभिमान करने लगी। समय भीता रहा अब रतनावली दस वर्ष की हो चुकी थी। एक दिन जब नंडा ब्रामहर प्रसंचित था तब सुननदा ने अपने पती से कहा मेरी पुत्री रतनावली बिवाह के योग्य हो गई है। अतहयाब कोई सुन्दर तथा योग्यवर देखकर इसका भिवाह कर दें। यह सुन ब्रामहर बोला अभितो रतनावली बहुत छोटी है। तब ब्रामहरी बोली सास्त्रों की आज्या है कि कन्या आठमे वर्स में गवरी, नव वर्स में राहरी, दसमे वर्स में कन्या इसके पास्चात रजश्वला हो जाती है। गवरी के दान से पाताल लोग की प्राप्ती होती है, राहरी के दान से बैंकुंठ लोग की प्राप्ती होती है, कन्या के दान से इंद्र लोग के सुखों की प्राप्ती होती है। अगर हे पती देव रजस्वला का दान किया जाता है तो घोर नर्ग की प्राप्ती होती है इस पर ब्रामर बोला अभी तो रतनावली मात्र दसी वर्ष की है और मैंने तो 16-16 साल की कन्याओं के विवाह कराए हैं अभी जल्दी क्या है तब ब्रामरी सुनन्दा बोली आपको तो लोब अधिक हो गया लगता है सास्त्रों में कहा गया है कि माता पिता और बड़ा भाई रजस्वला कन्या को देखते हैं तो वह अवश्य ही नरग गामी होते है तब ब्रामर बोला अच्छी बात है कल मैं अवश्य ही योग्यबर की तलास में अपना दूत भेजूंगा दूसरे दिन ब्रामर ने अपने दूत को बुलाया और आज्यादी की जैसी सुन्दर मेरी कन्या है वैसा ही सुन्दर वर उसके लिए तलास करो दूत अपने स्वामी की आज्यापा कर निकल पड़ा पंपई नगर में उसने एक सुन्दर लड़के को देखा यह बालक एक ब्रामर परिवार का बहुत गुर्वान पुत्र था इसका नाम सोमेश्वर था दूत ने इस सुन्दर वर गुर्वान ब्रामर पुत्र के बारे में अपने स्वामी को पुड विब्रड दिया ब्रामर नंदा को भी सोमेश्वर अच्छा लगा और फिर सुम मुहर्थ में बिधी पुर्वक कन्यादान करके ब्रामर ब्रामरी संतोष्ट हुए परन्तु ब्रामर के मन तो लोब समाया हुआ था उसने कन्यादान तो कर दिया था पर वह बहुत खिन भी था उसने विचार किया कि रतनावली तो अब चली जावेगी और मुझे इससे जो सियोना मिलता था वह अब नहीं मिलेगा मेरे पास जो धन था कुछ तो इसके विवाह में खर्चो गया और जो सेस बचा है वह भी कुछ दिनों पश्चात समाप्त हो जाएगा मैंने तो इसका विवाह करके बहुत बड़ी भूल कर दी है अब कोई ऐसा उपाय हो की रतनावली मेरे घर में ही बनी रहे अपनी ससुराल ना चावे लोग रुपी राचस ब्रामण के मस्तिक पर छाता जा रहा था रात भर अपनी सया पर बेचैनी से करवटे बदलते बदलते उसने एक बहुत ही क्रूर निर्ड़य लिया उसने विचार किया कि अब रतनावली को लेकर उसका पती सोमेश्वर अपने घर के लिए जाएगा तो वह मार्ग में छिपकर सोमेश्वर का बध कर देगा और अपनी लड़की को अपने घर ले आवेगा जिससे नियमित रूप से उसे सोना भी मिलता रहेगा और समाज का कोई मनुष्य उसे दोस भी नहीं देगा प्रातह काल हुआ तो नंदा और सुनन्दा ने अपने जमाई तथा लड़की को बहुत सारा धन देकर बिदा किया सोमेश्वर अपनी पत्नी रतनावली को लेकर ससुराल से अपने घर की तरप चल दिया अमर सुनन्दा महालोप के वशी भूथो अपनी मती खो चुका था पाप पुन्द्य को उसे विचाद न रहा अपने भयानक वो क्रूर निरे को कार्य रूप देने के लिए उसने अपने दूत को मार्ग में अपने जमाई का बद करने के लिए भेद दिया था ताकि रतनावली से प्राप्थ होने वाला सोना उसे हमेशा मिलता रहे और ओ कभी निर्धन न हो ब्रामहर के दूत ने अपने स्वामी की आज्या का पालन करते हुए उसके जमाई शोमेश्वर का मार्ग में ही बद कर दिया समाचार प्राप्थ कर ब्रामहर नंदा मार्ग में पहुचा और रूदन करती अपनी पुत्री रतनावली से बोला ही पुत्री मार्ग में लुटेरों ने तेरे पती का बध कर दिया है भगवान की इच्छा के आगे किसी का कोई वश नहीं चलता है अब तु घर चल वहाँ पर ही रहकर सीश जीवन व्यतीत करना जो भाग्य में लिखा है वही होगा अपने पती की अकाल मृत्यू से रतनावली बहुत दुख्षी हुई करुण खरंदन वह रूदन करते हुए अपने पिता से बोली हे पिता जी इस संसार में जिस हिस्त्री का पती नहीं है उसका जीना ब्यर्थ है मैं अपने पती के साथ ही अपने सरीर को जला दूँगी और सती होकर अपने इस जन्म को माता पिता के नाम को तथा सास ससुर के यस को सार्थक करूँगी ब्रामहर नंदा अपनी पुत्री रतनावली के वचनों को सुनकर बहुत दुखी हुआ विचार करने लगा मैंने ब्यर्थी जमाई बध का पाप अपने सिर लिया रतनावली तो उसके पीछे अपने प्रार तक देने को तैयार है मेरा तो दोनों तरफ से मरण हो गया धान तो अब मिलेगा नहीं जमाई बध के पाप के फल सरूप यम्यातना भी भुगतनी पड़ेगी यह सोचकर वह बहुत खिन हुआ सोमेश्वर की चिता बनाई गए रतनावली सती होनी की इच्छा से अपने पती का सिर अपनी गोदी में रखकर चिता में बैठ गए जैसे ही सोमेश्वर की चिता को अगनी लगाई गए वैसे ही प्रशन हो मंगल देव वहां प्रकट हुए और बोले हे रतनावली मैं तेरी पती भक्ती से बहुत प्रसन हूँ तू बर्मांग रतनावली ने अपने पती का जीवन दान मांगा तब मंगल देव बोले रतनावली तेरा पती अजर अमर है यह महाविद्यवान भी होगा और इसके अत्रिक तेरी जोई इच्छा हो बर्मांग तब रतनावली बोली हे द्रहों के श्वामी यदि आप मुझे पर प्रसन है तो मुझे यह बर्दान दीजिये की जो भी मनुष्य मंगलवार के दिन प्रातहकाल लाल पुस्प लाल चंदन से पूजा करके आपका अस्मरण करे उसको रोग ब्याधी न हो श्वजनों का कभी बियोग न हो सर्प अगनी तथा सत्रों का भय न रहे जो इस्त्री मंगलवार का ब्रत करे वह कभी बिध्वार न हो मंगलदेव तथास्तु कहकर अंतर ध्यान हो गए शोमेश्वर मंगलदेव की कृपासे जीवी थो उठा रतनावली अपने पती को पुनः प्राप्त कर बहुत प्रशन हुई और मंगलदेव का ब्रत प्रत्यक मंगलवार को करके ब्रत्रार और मंगलदेव की कृपासे इस लोग में सुक अईश्वर्य को भोगते हुए अंत में अपने पती के साथ श्वर्ग लोग को चली गए